प्यारे दर्शकों, बहुत कोए भक्त अगहोरी तांत्रिक पूजा करवाना चाहता है, लेकिन सही गुरुजी नहीं मिलने के कारण वह सब भक्त अपना पूजा नहीं करवा पाते हैं। प्यारे भक्तों, आप किसी से भी अगहोरी तांत्रिक पूजा करवाना चाहते हैं, पहले आप वीडियो कॉल करके देख ले, फिर विश्वास करें। आप कुशर मंगल होंगे। आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं। आज का ये वीडियो आपके जिंदगी बदल सकता है दोस्तों। इसलिए गलती से भी इस वीडियो को मिस्स मत कीजेगा। और ध्यान पूर्वक अंत तक देखेगा जीवन में प्रेम संबंधी या शादी संबंधी किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो ये वीडियो आपके लिए लाइफ चेंजिंग हो सकता है। प्यार एक ऐसी भावना है जिस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता लेकिन आपके पास व्यक्ति को बेशक कंट्रोल करा जा सकता है जिससे आप प्यार करते हैं यही नहीं आप उसे अपने प्यार में इतना पागल कर सकते हैं कि वो खुद आपके पास आकर आपको I love you कहेगा और आपकी हर वो इच्छा पूरी करेगा जो आप उससे करवाना चाहते हैं और ऐसा मुम्किन है आज के इस साधारन से टो वश में करने के लिए इस वीजियो को पूरा देखिए आज मैं आपको इस वीजियो में बताऊंगी कि लहसून और काले धागे से कैसे हम किसी बिस्त्री या पुरुष को हमेशा हमेशा के लिए अपने वश में कर सकते हैं और कैसे उससे अपना मंचाहार काम करवा सकते हैं अगर आप किसी से बहुत प्यार करते हैं और वो आपके कोई भी बात नहीं मानता तो आप इस शक्तिशाली टोटके का सहरा ले सकते हैं और ऐसा करके आप उस व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं लेकिन दोस्तों मैं तहे दिल से आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूं कि कृपा करके इस पावरफुल टोटके का इस्तमाल किसी भी गलब प्रकार का कारे को अंजाम देने के लिए बिलकुल ना करें क्योंकि भग तो इस टोटके का कोई काट नहीं है अगर या आपने किसी पर कर दिया तो वो व्यक्ति हमेशा हमेशा के लिए आपका ही होकर रह कितनी भी कोशिश करने के बावजूद भी वो किसी और के बारे में नहीं सोच पाएगा तो यदि आप किसी से सचा प्यार करते हैं और आज जीवन उसे केवल अपना बना कर रखना चाहते हैं तभी इस महाशक्तिशाली वशिकरण का सहारा लीजिएगा तो चलिए अब हम आपको बताते हैं लहसून और काले धागे से वशिकरण की विधी ध्यान रहे इस विधी को बुधवार रातरी 11 बजे से 12 बजे के बीच स्नाम करके करना होगा सबसे पहले आपको लहसून की पांच कल्या लेनी होगी लहसून आपको अपनेरा सोई घर में आसानी से मिल जा इसके बाद आपको लेना होगा काले रंग का धागा ये भी आपको बड़ी आसानी से कहीं पर भी मिल जाएगा अब सबसे पहले आपको सूई में काला धागा पिरो लेना है और फिर लहसून के बीचों बीच सूई दाल कर एक एक करके पांच कल्यों को आपस में पिरोकर ए चाहते हैं और एक बहुत ही महत्वपून बात जब जब आप सूई लहसून की कली में डालेंगे तब आपको एक मंत्र बोलना है एकाग्र होकर बोला गया ये मंत्र उस व्यक्ति के मन में आपके लिए आकर्शन पैदा कर देगा अब माला तयार होने के बाद आपको एक छोटा सा काम करना है यदि आप स्त्री हैं और किसी पुरुष पर वशी करण कर रही हैं तो आपको अपने तक्ये की दाहिने ओर यानि की राइट साइड इस माला को रख देना है और यदि आप पुरुष हैं और किसी स्त्री पर वशी करण कर रहे हैं तो ये माला आपको अपनी लेफ्ट साइड यानि की बाई ओर रखनी है अब आपको सुभा उटकर स्नान करना है और स्नान करने के बाद इस माला को सुभा सवा साथ से सवा आठ के बीच किसी पीपल के पेड़ पर एक कील के सहारे बांध देना है इस दोरान आपको अपने मन में उसी पुरुष यस्त्री का नाम दोराना है जिस पर आप ये वशी करंट कर रहे हैं लेकिन दोस्तो एक और इंपोर्टेंट बात मैं आपको बता दू कि ध्यान रहे इस चोटके को करते समय आपको कोई ना देखे यदि ऐसा होता है तो ये वशी करंट खंडित हो जाएगा तो भगतो आपको एकांत का पूरा खयाल रखना है लेकिन दर्शको अगर आपको लगता है कि आप अकेले ये विधी नहीं कर सकते आपको डर है कि कोई घरवाला या बाहरवाला आपको ये विधी करते देख ना ले तो घबराये मत ऐसे में आप हमें फोन करके कोई दूसरी विधी या कोई दूसरा प्रभावशाले सिद्र मंत्र पूछ सकते हैं हमारा फोन नंबर नीचे स्क्रीन पर दिये गया है हम आप से वादा करते हैं कि हम मन चाहा प्यार दिलवाने में आपकी जरूर मदद करेंगे तो दोस्तों आज का ये लहसून और सुई धागे का वशी करन टोटका एक बहुत ही प्राची और श्रक्तिशाली टोटका है जिसे लाखों लोगों द्वारा परखा और आजमाया गया है इस चोटके को करने के दो दिन के अंदर अंदर वो व्यक्ति जिस पर आप ये टोटका कर रहे हैं वो पूरी तरह से आपके वश में हो सकता है यदि आपके मन में विधी को लेकर कोई भी सवाल है तो आप हमें कभी भी फोन करके हमारे गुरूजी से डिटेल में पूरी विधी पूच सकते हैं इसके अलावा यदि आपके जीवन के किसी भी पहलू में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो आप फोन कर सकते हैं साथ ही हमारा ये नमबर स्क्रीन पर भी दिया गया है, हमारे गुरू जी से संपर कर सकते हैं, धन्यवाद